आज हम चालू करते हैं human respiratory system सबसे पहले हम ये बात करेंगे कि respiration क्या है और हम क्यों करते हैं बई देखो जब भी कोई chapter हम चालू करेंगे तो खुद से एक सवाल पुछना है कि ये chapter हम क्यों पढ़ रहे हैं इसका क्या फैदा है ठीक है तो जैसे human respiratory system हम देखेंगे तो उसमें सबसे पहला जो आता है respiration तो कोई भी organism respiration क्यों करता है अब इसमें maximum जो बच्चे होते हैं जो school के बच्चे होते हैं उनको ये लगता है कि हम सांस लेते हैं सांस छोड़ते हैं that is inspiration and respiration ही respiration है inspiration और expiration respiration नहीं है बटा वो सिर्फ एक पार्ट होता है respiration का तो क्या है respiration यह हम देखेंगे देखें कि जब भी हम food लेते हैं है जब भी हम food लेंगे उस food को हम क्या करेंगे उस food को इस्तमाल क्या करते हैं हमारी energy बनाने के लिए बट वह energy कैसे बनता है हमारी बॉड़ी में अब यहां पर लोग क्या करते हैं food लेना मतलब energy synthesize करना ना food लेते हैं हम digestive system में वो digestion करता है हमारा digestive system उसको energy में convert नहीं करता है वो क्या करता है बटा सिर्फ energy का एक source बनाता है कौन digestive system वो जो एक energy का source है वो हमारी बॉड़ी में absorb होगा देन बॉड़ी के हर एक सेल तक जाएगा और बॉड़ी का हर एक सेल क्या बनाएगा उस food से energy बनाएगा तो वो जो food हम खाए हैं इंटेक किये हैं water जो हम पिए हैं वो उससे हम कैसे energy बनाएंगे ठीक है यहां देखेंगे एक सेल है food की जरुवत है तो हर एक सेल को food कौन ले जाकर देगा obviously blood यह blood है यह blood vessel है हर एक blood vessel cell के पास से गुजरता है और blood में जो भी nutrient है for example glucose, water, oxygen यह सारा गा सारा glucose, water, oxygen जो other nutrient है यह सब क्या होगा बिटा cell में diffuse हो जाएगा cell में diffuse हो जाएगा then यह nutrient and gases का इस्तमाल करके cell अपने आपको जिंदा रखता है अब बात ही आती है कि यह जो भी हम food लिये हैं उसका cell इस्तमाल कैसे करता है energy बनाने के लिए देखेंगे इसको मैं expand करके दिखा रहा हूँ यह एक cell है हमारी body का यहाँ पर glucose है, glucose का formula सबको मालुम होगा C6H12O6 plus O2 इससे क्या बनेगा, obviously आपको मालुम होगा CO2 plus H2O plus ATP अब बात यहाँ थी कि हमने glucose लिया, intake किया हमारे digestive system ने इस glucose को absorb किया absorb करके blood में गया, फिर blood उसको हर एक cell तक पहुँचाएगा और हर एक cell उस glucose का इस्तमाल करके ATP बनाएगा और यह जो ATP है, यही energy का source होता है और यही energy का इस्तमाल करके cell अपने आपको जिन्दा रखता है अब बात ही आती है कि इसमें हम जो chapter पढ़ रहे हैं, respiration यह कहा है तो बेटा मैं बता दूँ, यही respiration है अब यह respiration है, तो इसका क्या मतलब हुआ food molecule को oxygen से break करके हम ATP बना रहे हैं और उस ATP का इस्तमाल हम energy produce करने के लिए कर रहे हैं और हर एक cell इसी energy का इस्तमाल करके आपने आपको जिन्दा रखता है अब बात ही आती है, मैं जैसे सवाल पूछों आपसे तो क्या respiration के लिए हमको inspiration और expiration करना जरूरी है नई, क्यों? क्योंकि बटा जरूरी नहीं है कि दुनिया में सारे organism inspiration और expiration करते हैं मतलब air अंदर लेते हैं और air बाहर छोड़ते हैं मैंने आपको पहले ही बताया है कि inspiration और expiration it is a part of respiration, it is not a respiration it's called breathing, तो breathing हम करते हैं जरूरी नहीं के दुनिया में सारे organism करते हो तो फिर बाकी दुनिया में के organism जो हैं वो अपने food से energy कैसे बनाते हैं? simple सा process है respiration से respiration का मतलब क्या होता है? respiration का मतलब होता है जो भी food molecule हम लिये हैं उसको break down करके उससे energy synthesize करना और उस energy का इस्तेमाल करके cell अपने आपको जिंदा रखता है और organism survive कर पता है then एक दूसरा सवाल पुछूँँगा तो क्या oxygen inspired करना या oxygen की जरूरत होती है respiration में? maximum का खयाल रहता है हाँ बीना oxygen के कैसे respiration होगा? क्योंकि हम लोगों ने ये तो पढ़ा है नहीं बेटा मैंने आपको पहले ही बोला कि respiration is a process in which food is oxidized into energy in the form of ATP तो भई सिधी सी बात है हमको सिव food को break down करके उससे ATP बनाना है अब उस process के समय oxygen का इस्तमाल हुआ तो वो process aerobic respiration कहलाएगा और अगर इस food के breakdown के process में ये food अगर बीना oxygen के that is absence of oxygen के अगर वो ATP synthesize कर सकते हैं तो इस process को हम बोलेंगे an aerobic respiration अब बात यह आती है कि respiration अधिकतर बच्चों के में रहता है सांस लेना सांस छोड़ना फिर से वह मैं बोलूँगा यहां तो वो सांस लिया ही नहीं है मतलब air inspire किया ही नहीं है फिर भी food को breakdown करके ATP में convert कर पा रहे हैं और जैसे कि मैंने बताया है respiration का मतलब होता है कि food को break करके हम उससे energy synthesize करेंगे ताकि एक cell अपने आपको जिन्दा रख पाएगा तो respiration का मतलब आप लोगों को समझ आया क्या है बीटा respiration respiration का मतलब है food को break करके energy बनाना अगर उस process में oxygen का इस्तमाल हुआ तो वो aerobic respiration अगर इस process में oxygen का इस्तमाल नहीं हुआ तो वो anaerobic respiration ठीक है अब इस process में क्या होता है anaerobic respiration में 2 ATP बनता है और aerobic respiration में 38 ATP बनता है clear रहता आप लोगों को ठीक है रहता रखेगा कितना मिनट आज हम चालू करते हैं human respiratory system सबसे पहले हम ये बात करेंगे कि respiration क्या है और हम क्यों करते हैं जब भी कोई chapter हम चालू करेंगे तो खुद से एक सवाल पुछना है कि ये chapter हम क्यों पढ़ रहे है इसका क्या फायदा है ठीक है तो जैसे human respiratory system हम देखेंगे तो उसमें सबसे पहला जो आता है respiration तो कोई भी organism respiration क्यों करता है अब इसमें maximum जो बच्चे होते हैं जो school के बच्चे होते हैं उनको ये लगता है कि हम सांस लेते हैं सांस छोड़ते हैं that is inspiration and respiration ही respiration है inspiration और expiration respiration नहीं है बटा वो सिर्फ एक part होता है respiration का तो क्या है respiration ये हम देखेंगे देखें जब भी हम food लेते हैं जब भी हम food लेंगे उस food को हम क्या करेंगे उस food को इस्तमाल क्या करती है हमारी body energy बनाने के लिए but वो energy कैसे बनता है हमारी body में अब यहाँ पर लोग क्या करते हैं food लेना मतलब energy synthesize करना food लेते हैं हम digestive system में वो digestion करता है हमारा digestive system हम उसको energy में convert नहीं करता है वो क्या करता है बटा सिफ energy का एक source बनाता है कौन? digestive system वो जो एक energy का source है वो हमारी body में absorb होगा then body के हर एक cell तक जाएगा और body का हर एक cell क्या बनाएगा? उस food से energy बनाएगा तो वो जो food हम खाए हैं intake किये हैं water जो हम पिये हैं वो उससे हम कैसे energy बनाएगे ठीक है? यहाँ देखेंगे एक cell है cell में food की जरुवत है तो हर एक cell को food कौन ले जाकर देगा? obviously blood यह blood है यह blood vessel है हर एक blood vessel cell के पास से गुजरता है और blood में जो भी nutrient है for example glucose, water, oxygen यह सारा का सारा glucose, water, oxygen जो other nutrient है यह सब क्या होगा बिटा? cell में diffuse हो जाएगा cell में diffuse हो जाएगा then यह nutrient and gases का इस्तमाल करके cell अपने आपको जिंदा रखता है अब बात ही आती है कि यह जो भी हम food लिए हैं उसका cell इस्तमाल कैसे करता है energy बनाने के लिए देखेंगे इसको मैं expand करके दिखा रहा हूँ यह एक cell है हमारी body का यहाँ पर glucose है glucose का formula सबको मालूम होगा C6H12O6 प्लस O2 इससे क्या बनेगा? obviously आपको मालूम होगा CO2 प्लस H2O प्लस ATP अब बात यह थी कि हमने glucose लिया intake किया हमारे digestive system ने इस glucose को absorb किया absorb करके blood में गया फिर blood उसको हर एक cell तक पहुँचाएगा और हर एक cell उस glucose का इस्तमाल करके ATP बनाएगा और यह जो ATP है यही energy का source होता है और यही energy का इस्तमाल करके cell अपने आपको जिंदा रखता है अब बात ही आती है कि इसमें हम जो chapter पढ़ रहे है respiration यह कहा है तो बिटा मैं बता दूँ यही respiration है अब यह respiration है तो इसका क्या मतलब हुआ food molecule को oxygen से break करके हम ATP बना रहे हैं और उस ATP का इस्तमाल हम energy produce करने के लिए कर रहे है और हर एक cell इसी energy का इस्तमाल करके अपने आपको जिंदा रखता है अब बात ही आती है मैं जैसे सवाल पूछों आपसे तो क्या respiration के लिए हमको inspiration और expiration करना जरूरी है नई क्यों क्यों क्योंकि बटा जरूरी नहीं है कि दुनिया में सारे organism inspiration और expiration करते हैं मतलब air अंदर लेते हैं और air बहार छोड़ते हैं मैंने आपको पहले ही बताया है कि inspiration और expiration it is a part of respiration it is not a respiration it's called breathing तो breathing हम करते हैं जरूरी नहीं कि दुनिया में सारे organism करते हो तो फिर बाकी दुनिया में के organism जो हैं वो अपने food से energy कैसे बनाते हैं simple सा process है respiration से respiration का मतलब क्या होता है respiration का मतलब होता है जो भी food molecule हम लिये हैं उसको break down करके उससे energy synthesize करना और उस energy का इस्तेमाल करके cell अपने आपको जिन्दा रखता है और organism survive कर पता है then एक दूसरा सवाल पूछूँगा तो क्या oxygen inspired करना या oxygen की जरूरत होती है respiration में maximum हों का खयाल रहता है हाँ बीना oxygen के कैसे respiration होगा क्योंकि हम लोगों ने ये तो पढ़ा है नहीं बीटा मैंने आपको पहले ही बोला कि respiration is a process in which food is oxidized into energy in the form of ATP तो भई सीधी सी बात है हमको सिर्फ food को break down करके उससे ATP बनाना है अब उस process के समय oxygen का इस्तमाल हुआ तो वो process aerobic respiration कहलाएगा और अगर इस food के breakdown के process में ये food अगर बीना oxygen के that is absence of oxygen के अगर वो ATP synthesize कर सकते हैं तो इस process को हम बोलेंगे an aerobic respiration अब बात ये आती है कि respiration अधिकतर बच्चों के में रहता है सांस लेना सांस छोड़ना विड़ा फिर से वह मैं बोलूँगा यहां तो वो सांस लिया ही नहीं है मतलब air inspire किया ही नहीं है फिर भी food को breakdown करके ATP में convert कर पा रहे हैं कि food को break करके हम उससे energy synthesize करेंगे ताकि एक cell अपने आपको जिंदा रख पाएगा तो respiration का मतलब आप लोगो समझ आया क्या है बिटा respiration respiration का मतलब है food को break करके energy बनाना अगर उस process में oxygen का इस्तमाल हुआ तो वो aerobic respiration अगर इस process में oxygen का इस्तमाल नहीं हुआ तो वो anaerobic respiration ठीक है अब इस process में क्या होता है anaerobic respiration में 2 ATP बनता है और aerobic respiration में 38 ATP बनता है clear है इता आप लोगों को ठीक है इता रखे गया कितना मिला इता है